हेलो, नमस्कार साथियों, मैं आपके लिए BA 1st year का फर्स्ट सेमेस्टर का सोशलॉजी के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ फर्स्ट सेमेस्टर के। ओके, तो इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समाजशास्त्र का क्या अर्थ है, स्वरूपात्मक एवं समन्वयात्मक संप्रदायों की आलोचनात्मक विवेचना कीजिए। ओके, इसी में दूसरा क्वेश्चन है हमारा कि समाजशास्त्र को परिभाषित कीजिए तथा इसके विषय क्षेत्र की व्याख्या कीजिए। अथवा में क्वेश्चन दिए हुए हैं, समाजशास्त्र को परिभाषित कीजिए, समाजशास्त्र के स्वरूपात्मक संप्रदाय के दृष्टिकोण की विस्तार से विवेचना कीजिए। ओके, इसके अथवा में एक क्वेश्चन और दिया हुआ है हमारा, समाजशास्त्र क्या है, इसके अध्ययन क्षेत्र का वर्णन कीजिए। इसके बाद अथवा में एक क्वेश्चन और दिया हुआ है, समन्वयात्मक संप्रदाय क्या है, इस संप्रदाय के विभिन्न विद्वानों के विचारों की आलोचनात्मक विवेचना कीजिए। ओके, मतलब इनमें से अगर कोई भी क्वेश्चन अगर आता है आपके लिए तो आपको आंसर यही देना है केवल। ओके, देखते हैं हम लोग। सबसे पहले क्या रहा है कि समाजशास्त्र को जन्म देने का श्रेय फ्रांसीसी विचारक अगस्त कॉम्टे काम्टे को है। ओके, जिन्होंने अपनी पुस्तक पॉजिटिव फिलॉसफी में एक ऐसे स्वतंत्र एवं सामान्य विज्ञान को, ओके, ध्यान रखना आपके लिए, स्वतंत्र एवं सामान्य विज्ञान को विकसित किया है जो संपूर्ण समाज के अध्ययन से संबंधित था। काम्टे इस नवीन विज्ञान को भौतिक विज्ञान के समकक्ष लाना चाहते थे, इसलिए उन्होंने इसका नाम सबसे पहले सोशल फिजिक्स रखा तथा 1838 ईस्वी में काम्टे ने इसका नाम बदलकर सोशलॉजी कर दिया। ओके, इसलिए अगस्त काम्टे को समाजशास्त्र का जनक कहा जाता है। तो इनमें से आपको सबसे पहले जो समाजशास्त्र को जन्म देने का जो श्रेय फ्रांसीसी विचारक को था, उनका आपको नाम याद रखना है, इसमें उनकी पुस्तक का नाम याद रखना है। ओके, इसके बाद में समाजशास्त्र का शाब्दिक अर्थ, यहाँ पे आ गए हम लोग। समाजशास्त्र का शब्द अंग्रेजी भाषा के सोशलॉजी शब्द का हिंदी रूपांतर है। यह शब्द लैटिन भाषा के सोशियस तथा ग्रीक भाषा के लोगोस शब्द से मिलकर बना है। मतलब सोशलॉजी जो शब्द है वो दो भाषाओं से मिलकर बना है। सोशियस बना है आपका लैटिन भाषा से और लोगस बना है आपका ग्रीक भाषा से।
जिसमें सोशियस शब्द का अर्थ समाज से है और लोगस शब्द का अर्थ विज्ञान से है। इस प्रकार सोशियोलॉजी का अभिप्राय समाज के विज्ञान से है। ओके, अगला हेडिंग है हमारी समाजशास्त्र का वास्तविक अर्थ। अभी तो हमने क्या पढ़ा, समाजशास्त्र का शाब्दिक अर्थ पढ़ा, इसके बाद अब समाजशास्त्र का वास्तविक अर्थ। तो समाजशास्त्र समाज से संबंधित विज्ञान है, यह एक नवीन विज्ञान है, इसलिए समाजशास्त्रियों ने समाज की व्याख्या इन चार अर्थों में प्रस्तुत करी है, ठीक है ना। सबसे फर्स्ट है हमारा कि समाजशास्त्र समाज का अध्ययन है। इस विचारधारा का समर्थक जो है ओडम गिडिंग्स ने किया, लेस्टर वार्ड ने किया, डंकन ने किया और मिचेल आदि विद्वानों ने किया था। इस विचारधारा से संबंधित विद्वानों की परिभाषाएं अग्र प्रकार हैं या निम्न प्रकार हैं। ओके, तो फर्स्ट हमने लेस्टर वार्ड के बारे में बताया है कि समाजशास्त्र समाज का वैज्ञानिक अध्ययन है। दूसरा, इसमें यहाँ पे देखो आपको लिए एक दो चार पांच विद्वान दिए हुए हैं, आप इनमें से कोई दो लिख सकते हैं। ओके, दूसरे गिडिंग्स के बारे में गिडिंग्स गिडिंग्स ने कहा कि समाजशास्त्र पूरे समाज का क्रमबद्ध वर्णन, क्रमबद्ध का मतलब समझते हैं आप लोग, क्रम से, एवं व्याख्या करने का विज्ञान है। ओके, दूसरा कह रहा है कि समाजशास्त्र का सामाजिक संबंधों का अध्ययन है। तो इसमें है कि इस विचारधारा से संबंधित विद्वान जो हैं वो मैकाइवर हैं, फेज पेज हैं, जॉर्ज हैं, सिमेल हैं, क्यूबर हैं, वॉन वीज, ग्रीन आदि प्रमुख हैं। ओके, तो आपको इनमें क्या करना है, केवल जैसे समाजशास्त्र समाज के अध्ययन है तो इनमें आपको विद्वानों का नाम याद करने हैं और कोई किसी दो के बारे में आपको लिख देना है। ऐसे इसमें से आपको समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों का अध्ययन है, इनमें से आपके लिए विद्वानों का नाम याद कर लेना और कोई दो विद्वानों के बारे में आप लिख सकते हैं यहाँ पे। ओके, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है मैकाइवर तथा पेज के बारे में। तो समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों के विषय में है, संबंधों के जाल को हम समाज कहते हैं, मतलब इन्होंने संबंधों के जाल को क्या समाज कहा है। दूसरा है हमारा क्यूबर के अनुसार, तो क्यूबर ने कहा कि समाजशास्त्र को मानव संबंधों के वैज्ञानिक ज्ञान की शाखा के रूप में इसने परिभाषित किया है क्यूबर ने। थर्ड है हमारा कि समाजशास्त्र सामाजिक अंतःक्रियाओं का अध्ययन है। इस विचारधारा में जो संबंधित विद्वान हैं वो मैक्स वेबर हैं, गिलिन हैं और गिलिन हैं और हॉब हाउस हैं।
मतलब इनमें प्रमुख हैं ये। तो इनका मत जो है वो ये है कि समाजशास्त्र सामाजिक अंतःक्रियाओं का अध्ययन है। इन्होंने इसके लिए सपोर्ट किया हुआ है। <clears throat> ओके, और इन्होंने फिर कुछ परिभाषाएं भी दी हैं, जैसे मॉरिस जिन्सबर्ग ने परिभाषा दी है आपके लिए कि समाजशास्त्र मानवीय अंतःक्रियाओं और अंतः संबंधों, उनकी दशाओं और परिणामों का अध्ययन है। मैक्स वेबर ने कहा कि समाजशास्त्र वह विज्ञान है जो सामाजिक क्रियाओं का विश्लेषणात्मक बोध कराने का प्रयास करता है। गिलिन ने यहाँ पे कहा कि समाजशास्त्र जीवित प्राणियों के एक दूसरे के संपर्क में आने के कारण उत्पन्न होने वाली अंतःक्रियाओं के अध्ययन का विज्ञान है। ओके, इसके बाद में फोर्थ है हमारा कि समाजशास्त्र सामाजिक समूहों का अध्ययन है, सॉरी समूहों का अध्ययन है। तो इसमें जैसे जॉनसन हैं आपके, वेनेट हैं, ट्यूमिन हैं, किम्बॉल हैं और यंग हैं आदि समाजशास्त्रियों ने समाजशास्त्र को सामाजिक समूह का विज्ञान माना है। मतलब इन सब जो समाजशास्त्री हुए हैं ये लोग, इन्होंने सबने क्या करा, समाजशास्त्र को सामाजिक समूह का विज्ञान माना है। ओके, इस विचारधारा से संबंधित विद्वानों की प्रमुख परिभाषाएं हैं, जैसे जॉनसन ने कहा कि समाजशास्त्र सामाजिक समूहों का विज्ञान है। ओके, किम्बॉल यंग के अनुसार समाजशास्त्र समूह में मनुष्यों के व्यवहार का अध्ययन करता है। ओके, और इसमें इसको आप चाहें छोड़ भी सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, जो पहले पढ़ा चुके हैं वही है इसमें। इसके बाद में अब कह रहा है कि समाजशास्त्र का विषय क्षेत्र अथवा अध्ययन क्षेत्र। समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र को उचित रूप से निर्धारित करना अत्यंत कठिन है। इसका कारण यह है कि समाजशास्त्र अन्य विद्वानों की तुलना में एक नवीन विकसित विज्ञान है। ये पॉइंट यहाँ पर ध्यान रखना आप, एक नवीन और विकसित विज्ञान है क्या, समाजशास्त्र। यही कारण है कि अभी तक इस विज्ञान के विषय क्षेत्र के संबंध में सभी समाजशास्त्री एकमत नहीं हो सके हैं। क्यों एक, एकमत नहीं हो सके? क्योंकि यह नवीन और विकसित विज्ञान है। ओके।
विचारों की समानता के आधार पर इन समाजशास्त्रियों को दो संप्रदायों में विभाजित किया गया है। ओके, पहला संप्रदाय का जो मत है वो ये है कि समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान नहीं बल्कि एक विशिष्ट विज्ञान है। पहला जो संप्रदाय है उसका मत यह है कि यह जो विज्ञान है, ये समाजशास्त्र जो है वो सामान्य विज्ञान नहीं है बल्कि एक विशिष्ट विज्ञान है। क्या है? विशिष्ट विज्ञान है। इसलिए समाजशास्त्र में सामाजिक संबंधों के स्वरूपों का अध्ययन किया जाना चाहिए। ये पहले संप्रदाय का मत है, तो इसे स्वरूपात्मक संप्रदाय भी कहा जाता है। ओके, ये ध्यान रखना। दूसरे सॉरी दूसरे संप्रदाय के समाजशास्त्रियों का क्या मत है या उनका क्या मानना है? तो उन्होंने कहा कि समाजशास्त्र सामान्य विज्ञान है। ओके, समाजशास्त्र जो है वो सामान्य विज्ञान है। इन्होंने कहा, पहले संप्रदाय ने कहा कि सामान्य विज्ञान नहीं है और दूसरे संप्रदाय ने कहा सामान्य विज्ञान है। इसलिए इससे सभी विषयों के सामान्य तत्वों का अध्ययन किया जाना चाहिए, अतः इसे समन्वयात्मक संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है। ओके, तो ये चीज़ ध्यान में रखना आप लोग। अगला है फर्स्ट, स्वरूपात्मक या विशिष्टात्मक संप्रदाय। ओके, तो स्वरूपात्मक संप्रदाय के विचारकों का कहना है कि राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, मनोविज्ञान, नीति शास्त्र, भूगोल आदि समाज के किसी विशेष पक्ष का अध्ययन करते हैं। मतलब ये जो सारे सब्जेक्ट बताए हैं इन्होंने, ये एक विशेष पक्ष का अध्ययन करते हैं, इसलिए ये विशिष्ट विज्ञान है। कौन सा विज्ञान है? ये जो सारे सब्जेक्ट यहाँ पे दिए हुए हैं ये सारे क्या हैं? ये विशिष्ट विज्ञान है। इसी प्रकार समाजशास्त्र को भी विशिष्ट विज्ञान होना चाहिए, ठीक है ना। तो इस संप्रदाय के विभिन्न विचारकों के विचार निम्नवत हैं। जैसे पहले आपको दिया हुआ है जॉर्ज समेल के अनुसार, ओके, जॉर्ज समेल के अनुसार, जॉर्ज समेल के मतानुसार किसी संबंध के दो पहलू होते हैं। ओके, पहला उसका स्वरूप और दूसरा उसकी अंतर्वस्तु, ठीक है। सामाजिक संबंधों का स्वरूप एवं अंतर्वस्तु दोनों का ही अलग अलग अस्तित्व होता है। ओके, जॉर्ज समेल ने कहा या उनके शब्दों में कि समाजशास्त्र एक विशिष्ट सामाजिक विज्ञान है। उन्होंने विशिष्ट विज्ञान बताया था और ये कह रहे हैं ये सामाजिक मतलब एक विशिष्ट सामाजिक विज्ञान है जिसका उद्देश्य मानवीय संबंधों के स्वरूपों तथा सामाजिक संगठन के स्वरूपों का वर्णन, वर्गीकरण, विश्लेषण एवं व्याख्या करना है। ओके, ना कि उन स्वरूपों की अंतर्वस्तुओं का जिनका अध्ययन इस समय अन्य विज्ञान करते हैं। ओके, ये चीज़ पहले समझा चुके हैं। अन्य विज्ञान जैसे आपका राजनीति विज्ञान हो गया, राजनीति सॉरी राजनीति शास्त्र हो गया, अर्थशास्त्र हो गया, मनोविज्ञान हो गया, जो ये करते हैं। ओके, थर्ड है आप, इसका सेकंड है आपका कि वीरकांत का विचार या वीरकांत के विचार। वीरकांत एक जर्मन विचारक हैं। उनका मत है कि समाजशास्त्र का उद्देश्य विज्ञान के मूल तत्वों को ढूंढ निकालना है। ठीक है ना, उनका जो मत है वो क्या है कि समाजशास्त्र का उद्देश्य क्या है, विज्ञान के मूल तत्व जो हैं उनको ढूंढ निकालना है। समाज विज्ञान के मूल तत्व जैसे प्रेम है, घृणा है, स्नेह, समर्पण, संघर्ष, सहयोग, प्रतिस्पर्धा, लज्जा, भावना, अधिकार, प्रभुत्व, लालसा आदि ऐसे तत्व हैं जो मनुष्य को मनुष्य से जोड़ने में सहायक होते हैं। ये मानसिक तत्व सामाजिक संबंधों के मूल में स्थित होते हैं। अतः वीरकांत का विचार यह है कि समाजशास्त्र में इन्हीं मानसिक तत्वों का अध्ययन अपेक्षित है। ओके, थर्ड है आपका बानवीज के विचार। बानवीज एक जर्मन विचारक हैं। उनका मत है कि समाजशास्त्र सामाजिक संबंधों के स्वरूप का अध्ययन है, अतः समाजशास्त्र एक विशिष्ट सामाजिक विज्ञान है। सामाजिक संबंधों के स्वरूप को उन्होंने दो भागों में विभाजित किया गया है। नंबर एक है अंतर्वैयक्तिक, दूसरा है अंतर सामूहिक। ओके, इसके बाद जो अगली हेडिंग है हमारी वो है स्वरूपात्मक संप्रदाय की आलोचना। ठीक है ना, अब इनकी आलोचना कर देते हैं थोड़ी। सबसे फर्स्ट आलोचना जो की गई है वो ये है कि सामाजिक संबंधों के स्वरूप का अध्ययन अन्य सामाजिक विज्ञान भी करते हैं। जैसे समाजशास्त्र के अतिरिक्त अन्य सामाजिक विज्ञान यथा राजनीति शास्त्र, मनोविज्ञान आदि भी सामाजिक संबंधों के स्वरूपों का अध्ययन करते हैं। फिर उन्हीं तत्वों का अध्ययन क्षेत्र समाजशास्त्र कैसे हो गया? ओके, सेकंड है आपका कि स्वरूप और अंतर्वस्तु पृथक पृथक नहीं है, मतलब अलग अलग नहीं है। सोरोकिन ने आलोचना करते हुए कहा कि सामाजिक संबंधों के क्षेत्र में स्वरूप और अंतर्वस्तु दोनों को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता। अतः सामाजिक संबंधों के स्वरूपों के अध्ययन स्वरूपों के साथ साथ उनकी अंतर्वस्तु का भी अध्ययन समाजशास्त्र में किया जाना चाहिए। ओके, थर्ड है हमारा कि समाजशास्त्र एक आश्रित विज्ञान है। ओके, विज्ञानों के संस्तरण द्वारा अगस्त कॉम्टे ने स्पष्ट किया कि समस्त विज्ञानों में केवल गणित स्वतंत्र विज्ञान है। उन्होंने केवल गणित को स्वतंत्र विज्ञान माना है। किसने? अगस्त काम्टे ने। इसके बाद के सभी विज्ञान एक दूसरे पर निर्भर करते हैं या निर्भर हैं, अतः समाजशास्त्र को स्वतंत्र विज्ञान मानना उचित नहीं है। मतलब अगस्त काम्टे ने समाजशास्त्र को स्वतंत्र विज्ञान नहीं माना है। ओके, क्योंकि प्रत्येक विज्ञान को अपनी विषय वस्तु हेतु उससे पूर्व के विज्ञान से सहायता लेनी पड़ती है। फोर्थ है हमारा संकुचित क्षेत्र। स्वरूपात्मक संप्रदाय के विचारकों ने समाजशास्त्र के अध्ययन क्षेत्र को अत्यधिक संकुचित कर दिया है, क्योंकि यदि सामाजिक संबंधों के स्वरूप का ही समाजशास्त्र में अध्ययन किया जाए तो समाजशास्त्र के लिए आवश्यक सामग्री ही प्राप्त कर प्राप्त ना हो सकेगी। ओके, फलतः अध्ययन क्षेत्र अत्यंत संकुचित हो जाएगा। सेकंड है आपका समन्वयात्मक संप्रदाय। समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान के रूप में, ठीक है। इसमें कह रहा है कि इस संप्रदाय के प्रमुख जो समर्थक हैं वो दुर्खीम हैं, हॉबहाउस हैं, लेस्टर वार्ड हैं, मॉरिस जिन्सबर्ग हैं और सोरोकिन हैं। इस संप्रदाय के विचारकों का मत है कि समाज के संपूर्ण पक्षों का अध्ययन इस विज्ञान के माध्यम से होना चाहिए। सामान्यवादी विचारधारा से संबंधित कुछ प्रमुख समाजशास्त्री के विचार हैं, वो ये देख लेते हैं अपने लोग। सोरोकिन के विचार क्या हैं कि अमेरिकी समाजशास्त्री सोरोकिन के अनुसार प्रायः सभी सामाजिक विज्ञान एक दूसरे से संबंधित तथा एक दूसरे पर आश्रित हैं, इसलिए कोई भी विज्ञान पूर्ण रूप से स्वतंत्र नहीं है। मतलब सभी एक दूसरे पर जो है वो निर्भर हैं या आश्रित हैं। समाजशास्त्र का मुख्य विषय विभिन्न सामाजिक विज्ञानों के पारस्परिक संबंधों तथा उनमें पाए जाने वाले तत्वों का अध्ययन होना चाहिए। अपने मत का स्पष्टीकरण करने के लिए सोरोकिन ने निम्न उदाहरण दिए हैं या निम्नलिखित उदाहरण दिए हैं।
ये संबंधों के प्रकार आपको यहाँ पे दिए हुए हैं। ओके, तो जैसे फर्स्ट कह रहा है आर्थिक संबंध, तो आर्थिक संबंध का जो सामान्य तत्व है वो यहाँ पे दिया हुआ है A B C D E F करके, ठीक है ना। राजनीतिक संबंध दिया हुआ है A B C G H I, इसमें देखो ये तो दो कॉमन है, सॉरी ये, ओके। धार्मिक संबंध में क्या कह रहा है A B C J K L. वैधानिक संबंध में कह रहा है A B C M N O. मनोरंजनात्मक संबंध कह रहा है A B C P Q R. ये इतना नहीं आप छोड़ सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं होगी। सेकंड कह रहा है आपका कि दुर्खीम के विचार। तो फ्रांसीसी विद्वान दुर्खीम ने समाजशास्त्र को एक सामान्य विज्ञान बनाने पर बल दिया है। दुर्खीम ने क्या करा कि समाजशास्त्र को एक सामान्य विज्ञान बना, बनाने पर उन्होंने बल दिया। उनके अनुसार अनुसार समाजशास्त्र सामूहिक प्रतिनिधानों का विज्ञान है। क्या कहा दुर्खीम ने कि जो समाजशास्त्र है हमारा वो सामूहिक प्रतिनिधानों का विज्ञान है। दुर्खीम का मत है कि समाज के व्यक्ति इनके अनुसार व्यवहार तथा क्रियाएं करते रहते हैं। इसी प्रकार समाज की विचारधाराएं, उद्देश्य, भावनाएं तथा धारणाएं शक्ति का कार्य करती हैं। दुर्खीम ने इसी शक्ति को सामूहिक प्रतिनिधान कहा है। ओके, सामूहिक प्रतिनिधान की निम्नलिखित विशेषताएं हैं, दो विशेषताएं हैं, उनको भी देख लेते हैं हम लोग। फर्स्ट विशेषता है आपकी, ये संपूर्ण समाज में विस्तृत होते हैं, मतलब पूरे समाज में, तथा सामाजिक जीवन के विभिन्न पक्षों का प्रतिनिधित्व करते हैं। सेकंड है आपका, इनका सभी सदस्यों पर अनिवार्य रूप से प्रभाव पड़ता है। ओके, थर्ड में हम लोग देखते हैं लेस्टर बार्ड के विचार। अमेरिकी समाजशास्त्री लेस्टर बार्ड ने समाजशास्त्र को अन्य सामाजिक विज्ञानों का समन्वय नहीं माना है। उनका मत है कि जिस प्रकार रसायन विज्ञान में दो या अधिक ओके तत्व मिलकर तीसरी नई वस्तु का निर्माण करते हैं और यह यौगिक कंपाउंड मिलाए गए तत्वों मिलाए गए दोनों तत्वों के गुणों एवं विशेषताओं से बिल्कुल अलग होता है, उसी प्रकार समाजशास्त्र भी विभिन्न सामाजिक विज्ञानों की सामग्री का समन्वय करके बिल्कुल नया विज्ञान बन जाता है। ओके, इन्होंने यौगिक का एग्जाम्पल दिया है उसी हिसाब से। और उन सामाजिक विज्ञानों के गुण एवं विशेषताएं स्वतः समाप्त हो जाती हैं। इसके बाद है आपका समन्वयात्मक संप्रदाय की आलोचना। समन्वयात्मक संप्रदाय के समर्थकों ने समाजशास्त्र को एक सामान्य विज्ञान के रूप में ओके स्वीकार किया है। विद्वानों ने इस विचारधारा के विरुद्ध आरोप लगाते हुए निम्नांकित तथ्य प्रस्तुत किए हैं। फर्स्ट जो आपका तथ्य है वो ये है कि अन्य विज्ञानों का संकलन मात्र। समन्वयात्मक विचारधारा के अनुसार तो समाजशास्त्र अन्य सामाजिक विज्ञानों का संकलन मात्र रह जाएगा। इस प्रकार समाजशास्त्र का अपना कोई अस्तित्व ही नहीं रह जाएगा। सेकंड है आपका असीमित विषय क्षेत्र। समन्वयात्मक संप्रदाय के विरुद्ध यह आरोप है कि इन विचारकों ने समाजशास्त्र की विषय सामग्री की कोई सीमा रेखा प्रस्तुत नहीं की है। किसकी सीमा रेखा? विषय सामग्री की। अतः ठीक है ना, विषय सामग्री मतलब समाज समाजशास्त्र की विषय सामग्री की कोई सीमा रेखा प्रस्तुत नहीं की है। ओके, इसका विषय क्षेत्र असीमित हो गया है। थर्ड है आपका अपूर्ण अध्ययन। यदि समाजशास्त्र के द्वारा समाज के समस्त पक्षों, सामाजिक तथ्यों एवं घटनाओं का अध्ययन किया गया तो इसके लिए किसी भी तथ्य या घटना का पूर्णता में अध्ययन करना असंभव हो जाएगा। ओके, इसके बाद अगली आपकी जो लास्ट हेडिंग है वो ये है, मतलब मूल्यांकन करते हैं अब हम इन लोगों का, ठीक। समाजशास्त्र विशेष तथा सामान्य विज्ञान दोनों के रूप में। समाजशास्त्र के विषय में विषय क्षेत्र के संबंध में स्वरूपात्मक एवं समन्वयात्मक संप्रदाय दोनों के दृष्टिकोण एकांगी हैं, मतलब एक ही हैं। वास्तव में समाजशास्त्र पूर्णतः ना तो विशेष विज्ञान है और ना ही सामान्य विज्ञान है, ठीक है। दोनों विरोधी प्रतीत होते हुए भी एक दूसरे से भिन्न नहीं है। वस्तुतः समाजशास्त्र एक विशिष्ट विज्ञान के साथ साथ एक सामान्य विज्ञान भी है। जब हम घटनाओं के विशिष्ट रूप का अध्ययन करते हैं तो समाजशास्त्र एक विशिष्ट विज्ञान कहलाने का अधिकारी है। ओके, जब सामाजिक घटनाएं इस प्रकार की होती हैं कि जिनका संबंध अन्य सामाजिक विज्ञानों से है, फिर भी समाजशास्त्र में इन उस घटना का अध्ययन करना आवश्यक हो जाता है, तब समाजशास्त्र को एक सामान्य विज्ञान के रूप में स्वीकार किया जाएगा। इस प्रकार समाजशास्त्र विशिष्ट विज्ञान और सामान्य विज्ञान दोनों के ही रूप में प्रतिष्ठित है। ओके, तो यह है आपका लॉन्ग क्वेश्चन। और जैसा कि इस क्वेश्चन में पहले ही बताया मैंने कि जो मैंने क्वेश्चन ऊपर बताए थे आपके लिए, ये सारे क्वेश्चन इसमें कवर हो जाएंगे। और इसमें अगर आप इसे सही से पढ़ते हैं तो जो लघु उत्तरीय प्रश्न भी हैं, ओके, वो भी आपके इससे कवर हो जाएंगे। तो थैंक यू।